तो आज हम पढ़ेंगे आपके solution, dilute solution और qualitative properties जो हम पढ़ रहे थे Colligative properties में हम आपके osmotic pressure कर चुके थे और आपका lowering in vapor pressure भी कर चुके थे तो अब जो तीसरा आता है हमारा वह आता है elevation in boiling point तो इसके लिए सबसे पहले आपको boiling point पता होना चाहिए एक liquid का तो यह आपका क्या होता है वो temperature होता है जिस पे आपका जो vapor pressure जो vapor pressure है यह किसके equal हो जाए atmospheric pressure के equal हो जाए तो यहां से आप याद रखेंगे अगर boiling point कभी भी आपका माइंड में है तो वीपी इस इक्वल टू एपी आद रखें विपर प्रेशर इस इक्वल टू एटमोस्फेरिक प्रेशर जब हो जाए तो वह एक liquid का boiling point होता है तो हमने क्या पढ़ा कि आपका वेपर प्रेशर होता है किसी solution का उसमें क्या हो नौन वालेटाइल सॉल्यूट हो तो उसमें आपका जो वेपर प्रेशर होता है वो लेस दन दैट होता है सॉल्वेंट से इसके हमने सारे के सारे ग्राफ कव्व वगेरा वो भी पढ़े थे तो वह आपको वैरियेशन जो है वेपर प्रेशर में इस वेपर प्रेशर और नौन इडिल सॉल्यूशन में वह हम सारा का सारा पढ़ चुके थे तो अब देखें यहां पर बॉइलिंग पॉइंट पर क्या असर पढ़ता है वह हमने पढ़ना है तो देखें चलके पढ़ते हैं लेट्स केस्ट इस टार्ट तो यहां पर इस डा यहां पर आपका सीडी कर्व है यह क्या रिपरेजेंट कर रहा है वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन और यह डिफरंट टेम्परेचर की बात करने एक जनरल आइडिया लेकर चल रहे हैं हम तो जो आपका वेपर प्रेशर कर्व सीडी है ठिक है यह क्या करता है Satusnt के नीच अगर हम different temperatures की बात करते हैं तो और ये क्यों होता है आपका क्यों कि जो आपका विपर प्रेशर होता है solution का वो हमेशा क्या होता है less than होता है pure solvent से यहां पर लिख देते हैं जो विपर प्रेशर होता है solution का वो क्या होता है हमेशा less than होता है विपर प्रेशर of आपके solvent से तो इस तरह से इसको याद रखने की कोशिश करें और यह जो बात हो रहे हैं यह हर एक टेंप्रेचर पर जनरल टेंप्रेचर की यहां पर बात कर रहे हैं हम अगर डालते हैं किसी सॉल्वेंट में जद उसका सॉल्यूशन प्रिपेर होता है उसका जो वेपर प्रेचर होता है वो क्या होता है क्योंकि जो आपका सॉल्यूशन बना है ठीक है नोन वोलेटाइल सॉल्यूट से जो आपका सॉल्यूशन बना है वो क्या होता है आपका लेस वोलेटाइल मतलब उसकी जो एसकेपिंग टेंडेंसी है वो क्या होती है कम होती है तो उसका वेपर प्रेशर भी आपका क्या तो इसका ज्यादा होगा इससे हमीशा तो यह बात आपकी यहां पर बताई गई है therefore the solution has to be heated to a higher temperature so that its vapor pressure become equal to the atmospheric pressure तब solution को heat करेंगे high temperature पर ताकि इसका vapor pressure किसके equal हो जाए इसके atmospheric pressure के equal हो जाए thus the boiling point of the solution is always higher than that of the pure solvent the difference in boiling points of the solution TS and pure solvent T0 that is TS-T0 is the elevation in boiling point देखे अब यहां पर क्या बात की गई है कि यह जो आपका normal solvent है ठीक है इसका जो vapor pressure है और जो आपका solution बना non-volatile solute डालने के बाद इसका जो vapor pressure है इसमें क्या है आपका कुछ difference है यह आपका greater है यह आपका कम है तो इसको इस वाले को यहां तक लेके आने के लिए हमें क्या देना पड़ेगा external heat देनी पड़ेगे हमारी external heat हमें देनी पड़ेगे extra temperature प्रोवाइड करना पड़ेगा ताकि इसका जो आपका vapor pressure है वो किसके equal आजाए atmospheric pressure के equal आजाए तो यहाँ पर यह जो external दिया गया है यह जो elevation दिया गया है आपका boiling point में non-volatile solute containing solution में यह आपका क्या है elevation in boiling point तो यह क्या है आपका TS minus T note यह आपका elevation in boiling point है या फिर इसको del TBB आप बोल सकते हो तो इस तरह से यह आपका concept आगे चलेगा तो देखें यह हमारे यहाँ से elevation and boiling point की आपकी क्या आगई equation आगई del TB is equal to TS minus T note आगया तो यहाँ से हमें clearly पता लग रहा है जो आपका vapor pressure curves है जो हमने अभी पिछे बढ़े है उनका जो magnitude है आपका del TB का वो किस पर depend करता है lowering of vapor pressure पर depend करता है तो directly आपका यहाँ से यह वाले relation आगया क्योंकि vapor pressure पर depend कर रहा है बात किस की हो रही elevation in boiling point जो हो किस पर depend कर रहा है आपके vapor pressure पर direct depend कर रहा है तो यह इसके proportional आगया तो देखिए हमें roll slow के according आपका पता है कि जो vapor pressure है जो lowering in vapor pressure है आपका वो आगे किस पर depend करता है आपके mole fracture पर depend करता है तो इसको यहाँ पर इस तरह से लिग दीजिए तो यह यहाँ पर क्यों होगा इन दोनों equation से जो आपका क्या पता लगता है जो आपका change in temperature है आपका वो किस के proportional आगया mole fraction के proportional आगया तो यहाँ से हम क्या कर सकते है proportionality constant हटा दीजिए एक के आजाएगा x2 x2 को खोल दीजिए क्या आजाएगा n2 y में n1 प्लस n2 आजाएगा आपका तो यहाँ से आपका क्या है n2 और n1 आपके number of moles of solute आगए और solvent आगए respectively और w2 grams of solute are dissolved in w1 grams of solvent m2 and m1 are the molecular masses of the solute and solvent respectively तो हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं इस तरह से लिख सकते हैं देखिया आपका जो number of moles होता है वो किस के equal होता है weight by में molecular mass आपके equal होता है तो यहाँ पर इस तरह से यह equation को change कर दिया गया है और कुछ नहीं कर दिया गया है तो अगे यहाँ पर आपका क्या होगा डैलोर solutions के अगर मैं बात करते हूँ तो उसमें क्या होगा एक आपका बड़ा होगा और एक दूसरा क्या होगा इतना चोटा होगा उसको हम neglect कर सकते है तो इस तरह से यहाँ पर हमने neglect कर दिया आपके W2 जो है आपका W2 बाइ में M2 यह neglect कर दिया denominator में आपका तो इस तरह से यह आपकी equation बन जाएगी यह इस तरह से बन जाएगी N2 दुबारा से आपका आजाएगा इस तरह से लिखा जाएगा आपका इसके बाद जो आपके term यहाँ पर N2 Y में W1 है वो किसके एक्वल आपकी morality अब देखें morality का आप मुझे formula बताएंगे comment section में कि आपकी morality क्या है और आपकी morality क्या है यह दोनों के दोनों चीज़े आप मुझे बताएंगे और एक आप मुझे सिर्फ और सिर्फ rolls law का अगर equation आप लिख सकते हूं तो वो लिखें तो यहाँ से आपका किसके equal आगया है जो आपका elevation in boiling point था वो किसके को लागया के proportionality constant हो गया M1 और into में M आपका यहाँ पर M1 और जो K है ये constant है और K into में M1 जो है ये replace करती है हमने एक और constant से KB से तो यह क्या आगया आपका del TB is equal to KBM आगया आपका KBM क्या आपका boiling point elevation constant या फिर moral elevation constant क्योंकि ये किस से बना है आपका मिलकर इन से बना है आपका मिलकर तो इस करके ये moral elevation constant भी इसको बोल सकते हैं या फिर moral ebulioscopic constant तो यहाँ पर जो morality है solution के अगर वो one हो जाए equation में तो आपका ये constant के equal हो जाएगा तो moral elevation constant हम किस तरीके से define कर सकते हैं कि elevation in boiling point for one moral solution जो यहाँ पर इसके जो इनिट से वो आप ये लिखेंगे ठीक है के Kelvin के लिए आपका केजी हो गया और पर मोला का ठीक है आप इसके करेंगे हम thermodynamic derivation of elevation in boiling point एक solution consider करते हैं non-volatile solute का जो की क्या होगा equilibrium में होगा अपने विपर के साथ solvent के since जो solution है हमारे वो non-volatile है जो वेपर है वो किसके होगे pure solvent के होगे तो जो solution वेपर equilibrium है उसको किस तरीके से लिख सकते इस तरीके से हम लिख सकते है ठीक है तो relationship जो है elevation in boiling point और moral concentration of solution का हम उसको कैसे derive कर सकते हैं by applying closest clapiron equation और साथ में उसके roll slow तो यहां पर यह जो लिखे गई है integrated form है clauses capiron equation as applicable to liquid vapor equilibrium तो इस तरहां से ही आपकी P2 by में P1 का natural log is equal to dell HV by में R और आपका 1 by T1 minus 1 by T2 तो यहां पर P1 आपका vapor pressure है at temperature T1 और P2 है vapor pressure at temperature T2 dell H आपका latent heat of vaporization of the solvent है आपका तो यहां पर आगे जो हमने जैसे आपका figure 19 की थी ना आपकी यहां पर यह वाली जो figure करी थी इसकी ही आगे explanation चल रही है इसी को देखेंगे यह curve आप यह जो यहां पर दो A, B और C, D का solvent resolution के लिए जो curve दिया गया है इसे आप याद रखें तो इसमें आपका क्या है consider किया vapor curve चले मैं यहां पर बनाई देते हैं side में ताकि आपको पता लग जाए तो यहां पर हम consider कर रहे हैं CD vapor pressure curve CD का solution के लिए तो इसको यहां पर यहां पर इस तरह से देख ले तो set of condition कुछ temperature और vapor pressure की 4.z and y lying on the CD कर तो इसके कुछ जो condition है set of condition temperature pressure की किस तरह से है कि अगर हम point z की बात करती है तो आपका जो temperature क्या है यहां पर t0 है और अगर हम pressure आपके y point पर बात करते तो यहां पर क्या है आपका temperature ts है यहां पर और आपका जो 7-7 vapor pressure है वो क्या है y के लिए p note है और आपका ये आगे ये जो ये वाला है z वाला जो point है इसके लिए क्या है vapor pressure ps है तो यहां पर ये condition है आपकी और जो इनके बीच का तो आपकी जो clausius klaperon equation है such condition के लिए वो किस तरह से लिखी जा सकती है वो इस तरह से लिखी जा सकती है तो ये हम उपर पड़ी रखे है जो वो t1 और t2 की बात कर रहे थे यहां पर t1 और t2 है इसको क्या लेकर चलेंगे हम cd कर्व के लिए t0 और ts लेकर चलेंगे और p2 by p1 को p0 by ps लेकर चलेंगे तो इस तरह से आपकी equation बन जाएगी इसे थोड़ा से rearrange करेंगे solve करेंगे उसके बाद जो ts minus t0 है ये क्या value है आपकी elevation in boiling point वाली ठीक है आपका क्या हो जाएगा जो t ऐसे वो मान लो जो t0 के equal अगर हो जाए तो ये ये वाली टर्म है आपकी ये क्या हो जाएगी यहाँ पर t0 square हो जाएगी तो ये यहाँ पर इस तरह से आपकी equation चेंज हो जाएगी in the present situation the solution containing non-volatile solute is dilute and taken as an ideal solution तो देखें non-volatile solute dilute लेकर चल रहे हैं और ideal solution लेकर चल रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा आपका roll slow बे करेगा तो उसके equation आपकी क्या होती है यह होती है यहाँ से इसको थोड़ा सा solve करेंगे यहाँ से यह किस तरह से आ सकता है इस तरह से आ सकता है ठीक है इसको यहां पर लेकर जाएंगे तो यहां पर लेकर जाने के बाद ये वली क्या होगी equation ऐसे बन जाएगी आपकी यहां से इसका natural log ले लेंगे natural log ले लेंगे हम क्या कर रहे हैं ये वली जै equation आपको ये नीचे कोशिश करेंगे कि ये वाला जो part है और ये वाला part है इसको बना ले और फिर इन दोनों को equal रखें तो यहां से इस तरह से आगे चलती जाएगी यह log ले लिया हमने यहां पर log लेने के बाद आपका जो आपकी यहां पर यहां पर यह वाली term है इसको उल्टा कर दिया तो एक माइनस आ जाएगा जो कि हमने यह यहाँ पर भीज दिया तो इस तरह से आपके equation 5 तक यहाँ पर इस तरह से solve हो जाएगी तो डायलूर्ट solution के लिए जो concentration is solve होगी वो बहुत small होगी तो आपकी जो x2 है तो 1 क्या होगा लार्ज होगा आपका x2 से तो x2 क्या होगा थो यानि यह क्या हो सकता है इसको हम इस तरह से यहाँ पर लिख सकते हैं जो आपका log 1 minus x2 है वो minus x2 के equal भी आ सकता है या फिर आप इसको यहाँ पर ले लिजी यह x2 के equal आ जाएगा तो बस यह वाली जो term है यहाँ पर हमने क्या करना है आपके substitute करना है question 5 पे जो हमने अब पिछे आई थी तो बस जो यह वाली term आई थी यहाँ पर तो यह वाली term की जगे हमने क्या करना एक्स्ट्रपूट कर देना तो यह यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा बस यह जो मैंने आपको बोला था यह यहाँ पर इस तरह के से लेकर आ गए है और हमने क्या करना है यह जो यहाँ पर आपकी यह वाली जो एक्वेशन थी यहाँ पर भी लोग पीनोट बाई में पीएस है और यहाँ पर भी आपका लोग पीनोट बाई में पीएस है और दुन्नों equation को compare कर दो तो आपका क्या जाएगा? मॉल fraction किसके equal आजाएगा? इसके equal आजाएगा. यहां से आप जो boiling point elevation है, इसको इधर ले लिजे और सारी terms को इधर ले लिजे तो यह आपका एक thermodynamic relation बन के elevation in boiling point में और मॉल fraction of the solute solution के. However, elevation in boiling point is commonly expressed in terms of molality. अगर molality के times में आपका explain करना है तो आप क्या कर देंगे? x2 की value रख दीजिए. ठीक है? यहां पर x2 की value आप रख देंगे और यहां पर भी आपका क्या करेंगे? जो mols हैं उनको हम weight by में molecular mass आपका लिख देंगे. तो इस तरहां से करते करते हैं यह जो आपका है यह इस तरहां से भी हम x2 की जगे यह भी लिख सकते हैं आपका. तो यहां पर यह आपका क्या चल रहा है? आपका thermodynamic property भी जो आपके change आ रहे है according to elevation in boiling point. यह हम कर रहे हैं. तो अब हम क्या करेंगे? यहां पर जितना constant हम बना सकते हैं, molality के terms में उतना बनाएंगे. तो enthalpy of vaporization per gram of solvent में लेकर चल लूँ, LV तो आपका किस तरह से define होता है? इस तरह से define होता है. तो वो जो equation आपकी आई थी, यहां पर यह जो आपकी, यह equation है, यहां पर यह जो आपकी, यह जो term है आपकी, इनको replace कर देंगे. तो यहां पर replace करने के बाद यह LV से replace हो जाएगी. further molality M जो है solution की, वो ले लो M क्या है आपका, इस तरह से सारे का सारे defined है आपका, और आप इसको किस तरह से लिख सकते हो? यह जो thousand आप यहां पर लेकर चल जाएगा, तो आपका इस तरह से आजाएगा. तो यह वाली term आपकी, यह बन गई. मतलब यहां पर यह molality की term आपकी बनती है. सारे constant को हम बना लेंगे एकी तरफ से. तो यह किसके को लागया? एक constant तो आपका यह वाला आगया और एक constant आपका यहां पर यह वाला पूरा का पूरा बन गया. अब आपको पता है कि अपने आप में जो यह वाली quantity है, ठीक है? यह जो quantity है, यह भी एक constant को represent करती है तो पूरी ही term आपके constant बन गई है. सिर्फ एक m को छोड़के यही आपकी variable बचती है एक तरीके से. तो आपका क्या होगा? यह सारी के सारी term को kb लिख दो. तो यह यहां से आपका del tb किसके equal आगया? kb m के equal आगया. तो देखिए अब इसके हम करते हैं characteristics of moral elevation constant kb. तो आपके moral elevation constant kb की कुछ characteristics क्या है? जो आपके kb की जो value है वो एक constant है given solvent के लिए और वो independent है solute के nature से और concentration solution की. तो experimentally जो हमने observe किया kb वो क्या मिला हमें? कि वो किसके same है? calculated value के same है आपकी. जो 12 में हमने यहाँ पर आपकी यह value calculate की है यह इसके equal है, same ही है. तो यहाँ से यह काफी सारे आपके moral elevation constant दे रखे हैं solvents के लिए. तो आपका एक यह वाला छोटा सही देखे इतना सा article है elevation and boiling point as a colligative property. क्या होती है यह भी explain करोगे और elevation and boiling point आपके colligative property कैसे बनी? यह भी आप explain करेंगे. ठीक है comment section में. इसके बाद आपका आता है determination of molecular mass of solute from elevation in boiling point. तो आपके equation 13 लेकर चल रहे है यहाँ पर इसमें क्या है आपका M क्या है? molality है. molality क्या होता है आपका number of moles of solute dissolved per thousand gram of solvent. तो यहाँ से W2 grams of non-volatile solute हमने dissolve करे W1 gram of solvent में. और M2 क्या है? molar mass है solute का. तो आपके molality इसके equal आपकी आ जाएगी. अब देखिए number of moles of solute आपके इसके equal होते हैं. तो बस यह एक तरीके से आपका क्या हो गया? formula जो आपका molality का था वो ही हम लेकर यहाँ पर चल रहे हैं. ठीक है? तो यह आपका substitute करेंगे जो M की value है आपके इसमें तो यह आपका formula इस तरह से बन जाएगा. तो अगर हमें molecular mass निकालना है solute का, तो आपका यह यहाँ से M2 इधर ले जाएं और यह elevation and boiling point यहाँ पर ले जाएं तो आपका यह वाला formula किसके लिए निकल जाएगा? molecular mass of solute अगर आपको निकालना है, बनाना है, पता करना है तो यह आप यहाँ से experimentally बता सकते हैं. इसके बाद आता है next आपका relationship between elevation and boiling point and relative lowering of vapor pressure. तो elevation and boiling point जो expression है वो आपका यह वाला है, यह तो आपको पता ही है, ठीक है? तो हम यहाँ से क्या कर रहे हैं? बस आपका यह यह वाली term है, यह किसके equal होती है आपकी? N2, number of moles of component 2 के equal, तो इसको यहाँ से यह put कर देंगे और W2 यहाँ से क्या निकल जाएगा? N2 into में M2 आपका बन जाएगा. उसी तरह से same W1 के लिए भी आपकी यह equation आजाएगी, तो W1 और W2 को हम equation 1 में put करेंगे, तो इस तरह से आपकी equation आजाएगी, और अगर हम roll slow, dilute solution के ल relative lowering vapor pressure के इसके equal होता है, आपका N2 by में N1 के equal आपका होता है, तो यहाँ पर जो N1 और N2 है, इसको आप equation में put कर दें, तो यह किसके terms में आगया आपका? Elevation and boiling point, relative lowering of vapor pressure के terms में आगया, दोनों के relationship आगए, अब इसके आगया आता है आपका relationship between elevation and boiling point and osmotic pressure, अब देखें, अब दे लेकर चल रहे, यह क्या होता है, देखो, आपको पता है, पाई is equal to CRT होता है, C को फिर N by V पूट कर सकते हैं, फिर यहाँ से V दर चला जाएगा, तो यहाँ से N2 निकाल ले, N2 आगया आपका, आपको आपकी equation तो पता है न, elevation and boiling point की, तो आपको बस उसमें क्या करना है, इसको यहाँ लेकर जाएंगे, मतलब यह इसके बाई में आ गया, ठीक है, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, 1000 KV, W2, इन 2 में, आपका M2 बाई में, W1, ठीक है, तो इसको जो यह W2, W2 बाई में, M2 बाई में, W2, यह इस तरह से आपकी equation लिखी जाएगी, तो अब आपक क्या है, यह यहाँ पर एक ही आएगा, सोरी, तो अब आपका यहाँ पर क्या है, जो यह वाली टर्म है, इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं, N2 से, तो यहाँ से देखिया, N2 तो तर्म आ गया, और Osmotic Pressure में, आपकी equation N2 में इस तरह से बनती है, तो बस यह यहाँ पर पुट कर तो आपकी यह इस तरह से यह जो equation I है यहाँ पर, यह किसकी बनेगी आपकी, Elevation and Boiling Point आपकी Osmotic Pressure की Terms में बनेगी, तो अगर Delure Solution की बात करते हैं, तो उसमें Volume of Solution is equal to Volume of Solvent हो जाता है आपका, तो इस तरह से यह वाली आपकी Term बन जाएगी, तो सबस्टिटूट कर देंग of Elevation in Boiling Point तो जापका Elevation in Boiling Point एक Solution का, अगर उसमें क्या हो, Non-Volatile Solute हो, तो उसको किस तरह से Determine कर सकते हैं, by the difference between Boiling Point of Pure Solvent and Solution, तो यह यहाँ पर आपका Backman Thermometer है, तेक है, यहाँ पर इसको हम एक तरीके से पढ़ रहे हैं, तो Elevation in Boiling Point का हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर एक Experimental Setup लेकर चल रहे हैं, सिर्फ इसका यहाँ पर बता रखाए हैं किस तरह से आपका Experimental Setup काम करता है, तो वो देखते हैं, यहाँ पर क्या है, एक Bulb है, एक Capillary Tube है, एक Scale है, Up to 6K तक और एक Reservoir है, R, तो अगर हमें Elevation in Boiling Point, आपका Del T B, अगर मेजर करना है, Small Difference में, अगर Small Difference ह Temperature में, तो उसको मेजर करना, High Precision तो हम क्या करते हैं, आपका Differential Thermometer यूज करते हैं, आपका Differential Thermometer यहाँ पर क्या है, Backman Thermometer, यह डिजाइन है, ताकि हम जो Small Changes है, Temperature में, उसको मेजर कर सके, and not the Absolute Temperature of Solvent and Solution itself, तो इस तरह से यहाँ पर दिया गया है, जो कि यहाँ पर सारा क सारा लिखा गया है, आप इसके वर्किंग, वर्किंग नहीं मतलब, सैट अप पड़ सकते हैं, यह में बता चुकिए, बल्ब है, Capillary Tube है, Scale है, 6K अपटू का, और एक Reservoir है, तो इस तरह से, यह Scaling जो है, यह Calibrate होती है, 0 से, 0 से, 6K तक, and जो इसके Small Divisions होते है, यह Read कर सकते है, 0.01 degree तक, temperature, मतलब, एक तरह किसे Small, अगर measure करना है, हमने, Difference Temperature में, तो उसके लिए यह वाला, यूज़ आप का होता है, The thermometer is gently tapped, to increase or decrease the amount of mercury in the reservoir, in this way, the initial reading in capillary can be adjusted, and at any desired point on the scale, When the thermometer is placed in boiling or freezing solvent or solution, ते इस तरह से कुछ common method है, Next, आपका आता है, Lensburgers method, अब इसमें क्या है, आपका यह apparatus यहाँ पर दिखाया गया, इस apparatus में क्या है, आपका, boiling solvent लिया गया है, यहाँ पर, ठेक है, यहाँ पर आपका क्या लिया गया है, एक condenser लिया गया है, solvent, या फिर solution, जो भी है आपका यहाँ पर होगा, यह rose head लिया गया है, यह एक hot vapor jacket है, आपकी यहाँ पर, यह एक hole किया गया है, यहाँ पर, और यह एक inner tube है, टी, यह तो आपका thermometer यहाँ पर है, और यह क्या कर रहा है, यह यहाँ से, यह यहाँ passing के लिए, यहाँ पर, एक tea tube आपकी लगाई गई है, ठीक है, तो अब यह इसका क्या था, experimental setup था, अब यह बताते हैं, कि क्या करते है, यह method है, यह based होता है, कि हम solvent को heat करते हैं, solution को heat करते हैं, इसके boiling point तक, और फिर इसके जो vapors होते हैं, hot vapors होते हैं, को pass करते हैं, pure solvent के अंदर, और जो आपकी heating है, वो हम बहुत slowly करते हैं, super heating करते हैं, एक दम से, तो land burgers का apparatus आपका, इस purpose के लिए use होता है, यह यहाँ पर बताए गए हैं, इसका apparatus की parts बताए गए हैं, देखे, round bottom boiling flask, ठीक है, in which pure solvent is boiling, एक delivering tube, यह वाली जो बताए गई है, जिस पर आगे क्या लगा हुआ है, rose head लगा हुआ है, to carry out information, uniform heating, ठीक है, uniform heat के लिए हमने क्या लगाया है, एक आपका rose head लगाया है, आगे है आपका inner boiling tube D, ठीक है, आपका inner boiling surrounding, जिसमें आपका क्या है, एक hole भी है, यह यहां पर बताए क्या है, तो इस तरह से एक hot paper jacket भी है, जो कि सराउंड की गई है, inner boiling tube पर, यह सारा का सारा apparatus इस तरह से, सेट अप किया गया, तो देखिए अब इसका procedure क्या है, small amount of pure solvent हम लेकर चलते है, inner boiling tube D में, और इसका क्या है, उसके बाद हम pure solvent को heat करेंगे, इसके boiling point तक, उसके पाद steady steady उसके क्या होएंगे, थोड़े बहुत आपके solvent के वेपर्स बनने लगेंगे, तो जो यह hot vapors होंगे, यह हम किसमें आपके ट्रांसफर कर रहे हैं, आपके rose head में ट्रांसफर करेंगे, यह यहां पर भी आप बता देते हूं, कि यहां से boiling होएगा solvent, यहा पर rose head तक जाएंगे, जो कि क्या maintain करेगा, आपका uniform temperature आपका maintain करेगा, जैसे जैसे solvent आपका बॉयल होने लगेगा, temperature आपका constant होने लगेगा, और जो thermometer की rating है, हम वो not करेंगे, इससे हमें क्या पता लगेगा, आपका boiling point जो है, pure solvent का वो पता लगेगा, और जो भी वेपर आपक यहां पर इसमें नहीं जाएंगे, यह सारे के सारे क्या करेंगे, इस hole से यहां से निकल जाएंगे, बाहर चले जाएंगे, आपके, escape कर जाएंगे, outer jacket F से आपके, तो जो फ्लो है, आपका वेपर्स का solvent से, वो stop हो जाएगा, कुछ टाइम के बाद, और फिर हम क्या करेंगे accurately आपका amount जो solute का वो वे कर लेंगे, inner tube D में, जो जो वेपर्स हैं आपके boiling solvent के, again आपके पास करेंगे solution पे, और again आपका जो boiling point है, वो note किया जाएगा, तो इस तरह से जो आपका, दो temperature का जो difference है, वो बताएगा, elevation in boiling point, तो जो आपका volume है, solution V की, वो हम directly आपके, note कर लेंगे यहां से, volume आपके solution की, तो उससे फिर हम क्या करेंगे, जो mass of solvent W1 है, जो हम calculate करेंगे, उसके साथ, volume के साथ multiply करके, तो आपके क्या निकलाएगी, देखे, density क्या होती है, mass by volume होती है, तो अगर हम mass निकालना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, density into me volume करती है, तो आपका क्या तो इस तरह से, यहां पर आपका, यह सारे का सारा formula किसके लिए है, आपका mass निकालने के लिए, molecular mass determination के लिए, यह एक apparatus का procedure था, method था, इसमें जो source of error है, उनकी बात करते हैं, अब, कि जो आपका solvent को, solution को, जो हम heat कर रहे हैं, वो कहीं पर super heat भी हो सकता है, और इसमें क्या चाह चाहिए, steady heat चाहिए, slow, slow heating चाहिए, तो chances होते हैं, super heat भी हो सकता है, और जो हमारे composition है, solution की, उसके boiling point पे, यह थोड़ा सा difficult है, पता करना, कि solution की composition क्या है, इसकी बाद आपका boiling point measurement है, वो किस तरह से है, कि आपका जो, हम boiling point जो measure कर रहे हैं, वो liquid के अंदर से कर रहे हैं, देख कि इस तरह से, यह काफी अंदर से कर रहे हैं, तो थोड़ा सा difference, अगर uniform नहीं है temperature, तो difference तो आएगा, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है, तो यह इस करके, यह भी boiling point measurement में एक थोड़ा सा आपका flow हो सकता है, तो यह sources of error थे, और इसके बाद आता है, आपका, कोट्रल्स method, कोट्रल्स method में आपका क्या है, यह इसका यहाँ पर apparatus बताया गया, इसमें क्या है, एक thermometer है, एक condenser है, एक boiling tube है, एक pump tube है, एक यहाँ पर क्या लिया गया है, boiling solvent लिया गया है, एक inverted funnel करके रखे और इसके नीचे यहाँ पर क्या है, पॉर्सिलिन पीसिज यहाँ रखे गए है, और इसको हम क्या कर रहे है, हीट कर रहे है, तो जो पिछले method में हमारे जितने भी कमिया थी, उनको दूर करने के लिए, उनको eliminate करने के लिए, हमने quadras apparatus design किया, तो इसमें आपकी यह सारी के सारी मैंने यहाँ पर इसमें बता दिया कि क्या क्या चिज़े आपक लगती है, यह यहाँ पर सेम इसी तरहां से सारे के सारे लिखी गई है, एक non-mass W1 के हमने solvent ले लिया है, किसमे boiling tube में आपका ले लिया है, और यहाँ पर gently हमने उसको क्या किया है, हीट किया है, उसके बाद liquid क्या हो जाएगा, आपका boil करना start कर जाएगा, उसके बाद जो vapors ह solvent के, वो rise करने लग जाएगे, funnel के अंदर, जैसे जैसे rise करेंगे, उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर आपके pump tube तक जाएगे, और यह यहाँ पर आपके जो thermometer है, यह temperature आपका note करेगा, तो जो vapors आपके उठ रहे थे boiling solvent से, वो rise करेंगे, funnel में और यहाँ पर जो आपका thermometer है, उसको note कर लेगा, तो यह हमारा क्या है, टी note है, उसके बाद non-mass solute w2 लिया, add किया, हमने solvent में, उसके बाद उसका जो boiling point है solution का, फिर हमने उसी तरीके से वो note किया, तो इसके बाद जो यह वाला जो temperature आया, और यह एड करने के बाद जो temperature आया, इनका जो difference है, वो आपको क्या दे देगा, elevation in boiling point आपका दे देगा, यहां से जो advantage है, कोट्रल मेथड की वो क्या है, कि जो super heating है, वो नहीं होगी, क्योंकि जो आपके वेपर्स है boiling point के, वो काम करें, वो हमारे thermometer के बल्ब पे spray कर रहे हैं, तो यहां से यह method के advantage है, इसके बाद second है, आपका advantage, कि जो composition है, solution की boiling boiling point में, वो unchanged रहती है, same रहती है, throughout, उसके बाद आपका जो hollow stopper fitted है, boiling tube पे, वो क्या prevent करता है, contact of cold condensate with the thermometer, तो इस तरह से यह इसके कुछ आपके advantages थे, और यहां पर आपका boiling, जो elevation in boiling point है, आपका, एक colligative property है, यहां पर खतम होता है, तो next आपकी एक last ही बचती है, उसको next lecture में करें,